ये जो गैजट में आज आपको दिखाने वाला हो ना ये हर घर में बहुत ज़ादा काम आने वाला है दिवाली आने वाली है दिवाली पे तो ये बहुत ज़ादा ही काम आएगा और पूरा साल ये जो गैजट है आपके बहुत ज़ादा काम आने वाला है कीमत है सिर्फ 1.500 र होता है contact tester इसको हम बिजली में connect करते हैं यहां पर हमको अपनी finger touch करने होती है और इसमें यहां पर जल जाती है जिसे हमें पता चल जाता है कि जो phase वाला current है वो आ रहा है या नहीं लेकिन यह है no contact live tester तो इसको हम आज test करेंगे चेक करके बताएंगे लेकिन उससे पहले में आपको एक बहुत जरूरी चीज दिखाना चाहता हूं और कुछ बताना चाहता हूं यहां पर आप देख रहे हैं न कुछ gadgets पड़े हुआ है यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर air purifier है Bluetooth speaker है इधर भी Bluetooth speaker है यह मेगा फोन है जिसमें Bluetooth speaker है microphone है professionals के लिए मॉस्क्री टोगिलर है यह mini PC जिसको मैंने DIY project किया था उसके लाव यहां पर RGB headphones है यहां पर Bluetooth speaker है इन सब gadgets के मैं review कर चुका हूं लेकिन आपने से maximum लोगों ने इस तरह के gadgets नहीं देखे हैं आप प्लीज इन वीडियो को जरूर चेक कीजिए मेरे चैनल पर आपको मिलते है professional tech वीडियो बहुत ही कमाल के तो मेरे recent वीडियो जरूर चेक कीजिए और हाँ अगर आप पीछे की तरफ देख रहे हैं यहां को जरूर चेक कीजिए दिवाली lights का special वीडियो है तो चलिए बात करते हैं हम इस product के जिसके ओपर आज हमारा यह वीडियो बन रहा है तो यह है यहां पर no contact tester तो कभी simple सी packaging में आता है यह tester है साथ में दो battery हमको जो है पहले से मिलती है फटाफट से इसको box में से निकाल लेते हैं तो यह tester देखने में कुछ ऐसा लगता है और इसमें आगे आप देख सकते हैं plastic का यहां पर cover दे रखा है जबकि normal tester में आगे आपको पेचकस मिलता है तो यहां पे पूरा protection है किसी भी तरीके से आपको current या जट पड़ाइने वाली है पड़ावट से बैटरी स्कॉम निकाल लेते हैं अब बैटरी कैसे insert करनी है वो मैं आपको दिखा रेता हूं एक बार तो यहां पर जो है इसका यह कवर उपर का जो है इसको यहां पर हलका सा पुश करेंगे तो यह स्लाइड हो जाता है कुछ इस तरी ready to use है अब इससे test कैसे करेंगे वो मैं आपको अब दिखा देता हूं सेके नदर आपको एक चीज़ और अच्छी मिल देगी किसमें यहां पर एक छोटी सी LED टॉर्ज भी है जैसे ही आप इस बटन को दबाएंगे तो यहां पर आपको देखे टॉर्च देखने को मिल जाती में रात के समय जब आपको कोई बिजली टेस्स करनी होती है तो वहां पर यह टॉर्ज भी आपके बहुत सारा काम आएगी अब इस टेस्टर को यूज कैसे करना है वो एक बहुत सिंपल से प्रोसेस है अब मैं वह आपको दिखा रहा हूँ अब मैंने दिवाली बाली बात करी थी तो वह बहुत इंपॉर्टन है दिवाली पर इस तरह के लाइट्स आप लगाते हैं और कई बार क्या होता है लाइट्स बीच में से कहीं से खराब हो जाती है और आपको यह नहीं पता लग पाता कि लाइट्स में क्या वायर टूटी हुई है क्योंकि कई वायर तूटी भी देखती नहीं और लाइट्स खराब हो जाती है वहाँ पर यह नो कॉंटाक्ट टेस्टर बहुत जारा काम आने वाला है अब आपने क्या करना है इसमें बैटरी हमारी अल्रेडी इंस्टॉल्ड है इस टेस्टर को यूज कैसे करना है व इस तरह के सौकेट में ही इस तरह का टेस्टर जो है काम आता है लेकिन यह वाला जो टेस्टर है यह आप जैसी किसी भी बिजली के पास में ले जाएंगे अगर वहां पर करन्ट है तो यह आवास करने लग जाएगा और इसमें एक लाइट ब्लिंक होने लग जाएगी अब क्योंकि इस वायर के अंदर करण्ट है तो जैसी मैं टेस्टर को इसके ऊपर लेक्या हूंगा मुझे टेच भी करने की जुरूरत नहीं है यह टेस्टर जो है अपने आप आप आवास करने लग जाएगा और इसमें एक रेड लाइट ब्लिंक होने लग जाएगी तो आपने देखा अब मैं इसके एक बार वायर निकाल देता हूं अब क्योंकि यहां पर करन्ट नहीं है तो यहां पर यह टेस्टर काम नहीं करेगा क्योंकि अब यह टेस्टर काम नहीं कर रहा है अब मैं पैस ऐसी कोई लाइट नहीं पड़ी जो बीच में से कहीं से खराब हो नहीं तो और मज़ा आ जाता इसवीडियो में तो उसमें क्या होता है कि मान लीजे आधी लाइट जल रही है आधी नहीं जल रही है तो इस Tester को आप ऐसे move कर सकते हैं यह light जहाँ-जहाँ blink होगी आप समझ सकते हैं वहाँ तक current आ रहा है जहाँ पर यह light blink होनी बंत हो जाएगी आपको समझ में आ जागा कि light में fault वहाँ पर है और यह Tester किस तरह से काम आ सकता है मैं यहाँ पर आपको और example दिखा रहा हूँ आप यहाँ पर देख सकते हैं दो वायर लगी है एक वायर में current है एक में नहीं है लेकिन अगर मुझे पता लगाना है कि किस में current है किस में नहीं है तो इस Tester को मैं लेके जाओगा पहले हम ब्लैक वायर पर लेके जाते है तो देखें यहाँ पर कोई current हमको नहीं मिल रहा है ठीक है मैं touch भी नहीं कर रहा हूँ in fact कभी touch भी करके देखा देता हूँ आपको क्योंकि यहाँ पर plastic है तो आपको कोई shock लगने का खतरा नहीं है अब यह जो red वायर है इसमें current है तो यहाँ पर tester को जैसी हम लेके जाएंगे तो देखा आपने यहाँ पर tester ने बता दिया कि इस wire के अंदर में current है और black वायर पर जैसी मैं लेके जाओगा तो वहाँ पर किसी भी तरह का current नहीं है तो वहाँ पर वो ना बज़र बज़रा है इस tester का नहीं यहाँ पर कोई light blink हो रही है तो यह देख सकते हैं तो डेल्ड सू रुपे में आने वाला यह gadget वाके में बहुत ज़ादा कमाल का है और हर घर में यह काम आ सकता है आ क्या सकता है काम आएगा अब छोड़ा से example में आपको और दिखा देता हूँ यहाँ पर switchboard पर switchboard पर जबकि देखें यहाँ एक switch off है और एक switch on है लेकिन क्योंकि इसके पीछे face की तायर लगी होती है तो switch के पीछे current है या नहीं यह switch on या off करने की भी ज़रुत नहीं है आपको यहाँ पर पता चल जाएगा यह देखें off वाले switch के उपर लेजाने के बाद में भी यहाँ पर दिखा रहा है कि current है यानि अगर आपका switch कराब होता है तो इसका मतलब यह नहीं कि पीछे wire कराब है switch ही कराब है तो यह सब ताम जाम खोलने की ज़रुत नहीं है यहाँ पर हम directly चेक कर सकते हैं कि हमारा switch के पीछे current है या नहीं अब जैसी मैं यहाँ पर इसको लेकर जाता हूँ तो देखें यहाँ पर light blink हो रही है क्योंकि इसके पीछे current है इस वाले area में current नहीं है तो यहाँ पर यह blink नहीं करेगा क्योंकि इसके पीछे कुछ नहीं है और देखें यहाँ पर थोड़ा सा blink हुआ क्योंकि इसके बगल में यहाँ पर एक plug वाली तार आ रही है तो उसका contact यानि कि यहाँ पर एक risk है यानि कि अगर इस plastic को हमटाएंगे तो यहाँ पर current आने का risk है तो यह देखें इस तरफ current नहीं आ रहा है हलका समय इसके पास मने जाता हूँ क्योंकि हमारा जो यह निप है वो इस button के पास में टेच हो रही है तो यहाँ पर face की wire लगी हुई है तो यहाँ पर यह blink होने लग जा रहा है और यहाँ पर यह switch के पास मने जा रहा हूँ तो यह blink हो रहा है तो इससे आप easily पता लगा सकते है कि कौन सी जगे पर current है या कौन सी जगे पर current नहीं है और हर चीज में कोई ना कोई फाइदा होता है और कोई ना कोई नुकसान भी होता है यानि कि कोई ना कोई कमी भी होती है किसे ना किसी चीज में तो इसमें जो एक कमी है क्योंकि इसका price 500 से 200 रुपे का यहाँ पर एक holder है तो इसको आप अपनी shirt वगेर भी लगा सकते है अगर आप एक electrician है तो आपकी तो यह बहुत जादा की काम आने वाला है अगर आप यह चेक करना चाते है कि दिवार के पीछे wire है की नहीं क्योंकि कई बार हमको drill करना होता है तो हमें यह test करना होता है कि दिवार के पीछे wire है की नहीं तो वह वाला काम यह नहीं कर पाता यह इतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है क्योंकि देखें यहां पर मैं अगर इसे दिवार पर टेच कर रहा हूँ एक पर दिखा रहेता हूँ तो दिवार पर यह किसी भी तरीके से मुझे नहीं बता रहा है कि दिवार के बीचे वायर है या नहीं तो बेसिकली यह इसी काम आ सकता है कि अगर आप चेक करना चाहते है कि आपकी वायर जो है वो कहीं से शाट तो नहीं है कहां तक करन जा रहा है कहां तक नहीं आ रहा है उस तरह की चीजों के लिए यह बहुत जादा फाइदेमंध हो सकता है गैजट बहुत ज़ादा कमाल का है और यहाँ पे देखिए इस पे कुछ चीज़े मेंशिन भी है और अगर इस गैजट को आप खरीदा जाते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है और दिवाली स्पेशल वीडियो जो मैंने बनाई है उसको देखना ना भूलेगा तो चानल पे बहुत सारे बड़िया बड़िया गैजट के वीडियो में दिखाता रहता हूं कंटिनुएसली तो चानल पे जाएए बाखी वीडियो ज़रूर देखिए अगर आपने नहीं दे आप डाफाएए तो चानल पे जाएएए रहता है सारे बड़ियो जो है।